Hello students, welcome to definite success Pathshala. ये पाठशाला आपके लिए उम्दा कंटेंट और बेस्ट टीचर एक्सप्लेनेशन लेकर आता है, तो ज़्यादा से ज़्यादा जुड़िए, देखिए और फ़ायदा उठाइए, क्योंकि एग्ज़ाम बहुत निकट है, सारे प्रिपरेशन करने हैं। और मैं यानी कि रूपाली वर्मा आपके लिए लेकर आती हैं हिंदी सब्जेक्ट से संबंधित सारी चीज़ें। सभी सब्जेक्ट्स अलग अलग टीचर्स पढ़ाते हैं, तो मैं आपको हिंदी पढ़ाती हूँ। तो आज मैं हिंदी जो लेकर आई हूँ वो class 10th Hindi course A का हमारा व्याकरण का टॉपिक है vachya, उसे हम लेकर आए हैं। तो लास्ट जो हमने वीडियो देखा था तो उसमें हमने क्या देखा था, vachya को हमने अच्छी तरह समझ लिया था कि vachya में क्या क्या चीज़ें होती हैं, कैसे होती हैं सारी चीज़ें। तो बहुत सारे पहचान भी हमने देखे थे। तो बस अब उन्हीं सारी चीज़ों को रिकॉल करिए और चलिए अब शुरू करते हैं इसकी एक्सरसाइज। तो रिकॉल कैसे करेंगे, देखिए पहला था हमारा कर्तवाच्य। कर्तवाच्य में हमने क्या देखा था, कर्तवाच्य में अकर्मक और सकर्मक दोनों ही क्रियाएं होती हैं, ठीक है, ये क्रियाएं होती हैं और जो क्रिया है वो हमेशा कर्ता के साथ ही अटैच्ड रहती है। यानी कर्ता अगर स्त्रीलिंग है तो क्रिया स्त्रीलिंग, कर्ता बहुवचन तो क्रिया बहुवचन होगी। ये सारी चीज़ें थी और मैंने इसको पता करने का तरीका भी आपको बहुत अच्छे से डिटेल में बताया था। अब आते हैं कर्मवाच्य में। कर्मवाच्य में क्रिया हमेशा सकर्मक रहेगी, ठीक है, क्रिया हमेशा क्या रहती है, सकर्मक रहती है। अब अकर्मक सकर्मक क्या होता है ये मैंने लास्ट वीडियो में बताया हुआ है, आप उसको जाकर देख सकते हो। हाँ, यानी कि जो vachya का एक्सप्लेनेशन कराया था मैंने, वो सारी चीज़ें आपको बताई थी कि किसी भी सेंटेंस में सकर्मक है या अकर्मक है, पता करने का तरीका क्या होता है मैंने बताया हुआ है आपको। और अब कर्मवाच्य में क्रिया हमेशा सकर्मक रहेगी, ये ध्यान रखना हो, और क्रिया हमेशा कर्म से कनेक्टेड रहती है, ठीक है, वो भी तरीका बताया था कि कर्म से कनेक्टेड रहती है तो आप किस तरीके से पता करोगे। भाववाच्य में क्रिया हमेशा अकर्मक रहेगी, पुल्लिंग रहेगी और एक वचन रहेगी, ठीक है। इसमें क्रिया ना ही कर्म से कनेक्टेड होगी ना ही कर्ता से कनेक्टेड होगी, ये अपने आप में ही क्रिया का महत्व होता है, ठीक है, क्रिया अपने आप में महत्वपूर्ण रहती है, ठीक है। चलिए अब इतनी सारी बेसिस पे अब हम शुरू कर रहे हैं अपने vachya परिवर्तन। क्या शुरू कर रहे हैं, vachya परिवर्तन। vachya परिवर्तन के अंतर्गत तीनों प्रकार के वाच्यों को परस्पर परिवर्तित किया जा सकता है। तीनों को हम दूसरों के साथ जो है बदल सकते हैं। याद रखिए भाववाच्य जो है वो कर्मवाच्य में नहीं बदलता, वो सिर्फ कर्तवाच्य में बदलता है। ये एक चीज़ आपको फैक्ट ध्यान रखना है। मैंने जो लास्ट वीडियो था उसमें ये सारी चीज़ें क्लियर भी करी थी। तो vachya परिवर्तन के अंतर्गत जो तीनों वाच्य हैं उन्हें आपस में बदला जाता है। सबसे पहले हम देखने जा रहे हैं कर्तवाच्य से कर्मवाच्य में बनाना। अब देखिए ये पहली चीज़ तो ये है कि आप ये बोलोगे कि हमारे पास तो ये एमसीक्यूज बेस्ड में आ रहा है, तो मैम इसे इस तरीके से क्यों समझा रही हैं।
देखिए निश्चिंत रहिए, एमसीक्यूज बेस्ड है, सही है, मैं मानती हूँ एमसीक्यूज बेस्ड ही आएगा, लेकिन अगर आप बेसिक चेंजेस नहीं सीखोगे तो उस तक पहुंचोगे कैसे? एमसीक्यूज का सही आंसर आप निकालोगे कैसे जब तक आप बेसिक चीज़ ही नहीं समझोगे कि ये vachya कौन सा है और तब्दील करने के बाद ये कैसे बनेगा। ये सीखना ज़रूरी है, तभी तो उन चार ऑप्शंस में तो आप सही ऑप्शन ढूंढ पाएंगे ना, तो इसीलिए ज़रूरी है ये। अब यहाँ क्या दिया है, सबसे पहले हम कर्तवाच्य से कर्मवाच्य बनाना सीख रहे हैं। तो कर्तवाच्य से कर्मवाच्य बनाने के लिए यदि कर्ता के बाद ने परसर्ग लगा है तो उसे हटाकर द्वारा, से या के द्वारा लगाया जाता है। देखिए कई ऐसे सेंटेंस होते हैं जिसमें कर्ता के बाद ने लगा होता है और कई ऐसे होते हैं जिनमें नहीं लगा होता। अगर लगा है तो ने को हटाकर आप द्वारा, से और के द्वारा लगा दीजिए, और अगर नहीं लगा है तो कर्ता के साथ आपको ये तीनों लगा देने हैं। अगर लगा है तो ने हटाना पड़ेगा, नहीं लगा है तो आपको द्वारा के द्वारा लगा देना पड़ेगा। यानी कि हर हाल में आपको ये लगाने ही लगाने, तीनों में से कोई एक चीज़ लगानी है। क्रिया का प्रयोग कर्म के लिंग, पुरुष और वचन के अनुसार करके जा धातु का उचित रूप जोड़ देते हैं। समझ में आया? हमने बताया था ना, जाता है, जाती हैं, ये सारे सही जो भी रूप आपके मिलेंगे वो आपको उसके साथ लगाने, कर्म के साथ लगाने पड़ेंगे, क्योंकि भाई हम कर्तवाच्य से कर्मवाच्य में बदल रहे हैं। कर्तवाच्य में जाता है या जाती है, कुछ में होगा कुछ में नहीं होगा, लेकिन जब उसे हम कर्मवाच्य में बदलेंगे तब हमें इसे उस वाक्य के अनुसार लगाना होगा। अब किस अनुसार लगाना होगा उसके लिए तो पहले आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। चलिए शुरू कर देते हैं, फिर देखेंगे तो हमारे सामने बहुत सारे एग्जाम्पल है, सामने बना हुआ है, लेकिन कैसे इसको बदलेंगे। हालदार साहब ने पान खाया, तो उन्होंने सबसे पहले क्या बताया था, जो कर्ता है उसके साथ अगर ने लगा है, ने हटाकर आप द्वारा लगा दो। तो हालदार साहब हमारा कर्ता है, इनके साथ ने लगा है। अब हालदार सर कर्ता है और हमने ये ने हटाकर द्वारा लगा दिया, लगा दिया। अब पान खाया, क्या लिखा है यहाँ पर, पान खाया। अब यहाँ पर क्या लिखा जाता है, पान खाया गया। अब आप पान खाया गया, अब तो नहीं जाता तो लगा ही नहीं, तुमने कहा ना था अभी आपसे कि जहां जरूरत है वहां लगाएं, नहीं जरूरत है तो नहीं लगाएंगे हम, ठीक है। जरूरी नहीं है कि जाता हम लगाएं ही लगाएं। तो यहाँ पर क्या हो गया, हमने लिख दिया खाया लगाया। अब यहाँ पर आप देखो, सबसे पहले ये जो कर्तवाच्य में क्रिया किस पर, कर्ता पर डिपेंड रहेगी। यहाँ पर देख रहे हैं पान खाया गया, तो अब यहाँ पर खाया जो शब्द है ये किससे कनेक्टेड है, पान हमारा यहाँ कर्म है, ठीक है, पान कर्म है। कर्म को कैसे हम पता करते हैं? हमने क्या बताया था, जो कर्तवाच्य होता है उसमें सकर्मक और अकर्मक दोनों क्रियाएं होती हैं। अब इसमें कर्म है, जाहिर सी बात है, कर्म होगा तभी तो इसे हम कर्मवाच्य में बदल पाएंगे। अब यहाँ पर कर्म दिया हुआ है, तो अब आपको देखना है कि क्रिया किससे कनेक्टेड है, खाया किससे कनेक्टेड है, पान से या हालदार से। तो अब हालदार की जगह हम लिख देते हैं मनु भंडारी ने पान खाया। ठीक है, बात सही है, वो भी सही आ रहा है, मनु भंडारी ने पान खाया, तो ये अभी लिंग से ही कनेक्टेड है, पान खाया। तो यहाँ पर भी हमने देख रहे हैं पान खाया गया, ये हमने कर्मवाच्य से कर दिया, लेकिन यहाँ पर ने लगे होने के कारण ये हालदार साहब पर डिपेंड है। किस पर डिपेंड है? हालदार साहब पे। क्यों? क्योंकि ने कर्ता कारक यहाँ पर लगा है, ध्यान रखना, कारक यहाँ ऑलरेडी लगा हुआ है, ने परसर्ग, ने परसर्ग यानी कि कारक, परसर्ग यानी कि कारक लगा हुआ है, तो उसकी जगह हमने द्वारा परसर्ग लगा दिया। हम्म, और द्वारा से क्या हुआ, खाया गया जो है वो पान पे डिपेंड हो गया। किस पे डिपेंड हो गया? पान पे। चलिए, मरीज पानी नहीं पी सकता, अब यहाँ पर ने नहीं लगाए, देखो अभी हमने क्या बताया, ने लगाना, ने अगर लगा हो तो होठ को हटाकर द्वारा लगाना है, लेकिन यहाँ पर तो है ही नहीं, तो यहाँ पर हमने ने नहीं होने के कारण हमने सीधे ही मरीज से पानी नहीं। अब याद करिए जब हमने कर्मवाच्य आपको पढ़ाया था तब हमने आपको क्या बताया था कि जहाँ कहीं भी हम असमर्थता व्यक्त करते हैं कि हमसे कोई काम नहीं हो रहा है, तो वहाँ द्वारा की जगह से लगाया जाता है, जहाँ हम असमर्थता व्यक्त करते हैं। अब यहाँ पर नहीं असमर्थता में है तो हम द्वारा नहीं लगाएंगे, तब हम क्या लगाएंगे, से लगाएंगे। मरीज से पानी नहीं पिया जाता, क्या नहीं पिया जाता? पानी नहीं पिया जाता। ठीक है, सिंपल यही, क्या नहीं पिया जाता? पानी नहीं पिया जाता। तो ये पिया जाता किससे संबंधित है? पानी से, क्योंकि पानी हमारा कर्म है। हम्म, अब आते हैं, अब आप गाना गाएं, ठीक है, अब आप गाना गाएं, तो यहाँ पर आप जो है वो क्या है, हमारा कर्ता है। तो अब हमें उसके साथ क्या लगाना था, के द्वारा। तो यहाँ पर देखिए हमने क्या लगाया, के द्वारा लगाया ना, के द्वारा। जब हम बदलेंगे तो हमें ये देखना है कि उसके साथ लगेगा क्या, आपके साथ द्वारा लगेगा, से लगेगा या आपके द्वारा लगेगा। तो यहाँ हमने देखा आप, आप द्वारा, अब आप गाना गाएं तो हमें अब आपके द्वारा गाना गाया जाए, क्या हो, अब आपके द्वारा गाना गाया जाए। तो यहाँ पर जो है गाया जाए, गाया जाए, क्या गाया जाए, गाना गाया जाए, तो ये इससे कनेक्टेड है। अब आप बोलोगे कि मैम ये आपके द्वारा भी तो कनेक्ट हो सकता है, तो ठीक है, आपकी जगह किसी स्त्रीलिंग को रख लो, क्योंकि यहाँ पर हमें क्रिया पुल्लिंग लग रही है, आपकी जगह स्त्रीलिंग लिख लो, तो ठीक है, स्त्रीलिंग के लिए आप ऐसा करो कोई स्त्री लड़की का नाम लिख लो।
अब वैशाली के, अब क्या है, अब यहाँ, अब यहाँ पर तो क्योंकि कर्म के साथ है तो ये इसके साथ ही कनेक्टेड रहेगा। अब वैशाली के द्वारा गाना गाया जाए, जब हमने स्त्रीलिंग किया तो देखो यहाँ क्रिया में बदलाव आया, बिल्कुल नहीं आया, यानी कि ये कर्ता से कनेक्टेड नहीं है, ये कर्म से कनेक्टेड यानी गाना से है। तो अब वहीं पर आप इसको बदल दो, थोड़ा सा और, और बदलो, यहाँ पर गीत कर दो, गाना की जगह गीत। अब आपके द्वारा गीत गाया जाए तो सीधे सीधे किससे कनेक्टेड आ रहा है, ये इससे कनेक्टेड आ रहा है। हम्म चलिए नेक्स्ट आते हैं। कुम्हार मिट्टी के बर्तन बनाता है। कुम्हार, कुम्हार करता है इसलिए उसके साथ हमने द्वारा लगा दिया, मिट्टी के बर्तन बनाए जाते हैं। ठीक है, अब हम यहाँ पर ध्यान रखना, जाते हम लगा रहे हैं, ये देखिए जाते हैं। हालदार साहब द्वारा पान खाया जाता है, ये भी हम कर सकते थे, अगर यहाँ पर आए जाता है या खाया गया तो उससे अच्छा है कि हम यहाँ जाता है भी लगा सकते थे। फिर यहाँ है आपके द्वारा गाना गाए गाया जाए हो गया। फिर कुम्हार द्वारा मिट्टी के बर्तन बनाए जाते हैं। अब यहाँ पर कर्म कहाँ है, आप बताओ कर्म क्या है? तो कर्म कैसे पता करेंगे? सबसे पहले बनाए जाते हैं, क्या बनाए जाते हैं? मिट्टी के बर्तन बनाए जाते हैं, ये पूरा हमारा कर्म है। क्या है? पूरा कर्म है। तो अब यहाँ पर किससे कनेक्टेड है? बनाए जाते किससे? कुम्हार से कनेक्टेड है। तो कुम्हार से कनेक्टेड होता तो कुम्हार, कुम्हार मिट्टी का बर्तन बनाता है, बनाता है, कौन बनाता है? क्योंकि अगर हमें कर्ता पता करना है तो हमें कौन लगाना पड़ेगा, वो यहाँ से मिल निकल रहा है। जबकि बनाए जाते किससे कनेक्टेड है? ये कर्म से कनेक्टेड आ रहा है। हम्म कवयित्री ने कविता पाठ किया, क्या है? कवयित्री ने कविता पाठ किया। अब कवयित्री ने जो कविता यहाँ पर ने लगा है, तो सबसे पहला क्या था, हमें ने हटा के द्वारा लगाना है, तो हमने कर्मवाच्य में द्वारा लगा दिया। फिर कविता पाठ किया गया या किया जाता है, आप ऐसे भी कर सकते हो, ठीक है, जरूरी नहीं हमने किया किया कोई उठा दिया तो यहाँ पर क्या होगा, किया जाता है। कवयित्री द्वारा कविता पाठ किया जाता है। क्या किया जाता है? अगर क्या किया गया तो आपको यहाँ पर हुआ कि कविता पाठ किया गया, ये हमारा कर्मवाच्य। हम्म फिर आइए, गायिका ने मधुर गीत गाए। गायिका ने मधुर गीत गाए, तो सबसे पहले यहाँ पर जो ने परसर्ग लगा हुआ था इसे हमने हटाकर द्वारा कर दिया। क्या कर दिया? द्वारा कर दिया, ठीक, द्वारा हो गया। दूसरा उन्होंने क्या बताया था, क्रिया में बदलाव करना है, तो यहाँ पर क्रिया में हमने बताया तो गीत गाए गए या गाए जाते हैं, कुछ भी लिख लो। देखो आपको क्रिया में जैसे जो लिखा है वो ज़रूरी नहीं है, लेकिन आपको सारे नियम के हिसाब से बदलना है। हम्म तो यहाँ पर क्या है, गायिका द्वारा मधुर गीत गाए गए या गाए जाते हैं, आप ये भी लिख लोगे तो भी सही है। तो यहाँ पर आपको जो कर्म है वो क्या है, गीत। कर्म क्या है, गीत। अब गीत गाए गए, देखो गाए गए गीत इससे संबंधित है। हम्म नेक्स्ट आइए, मरीज ने आज खाना खाया। क्या है? मरीज ने आज खाना खाया, मरीज द्वारा आज खाना खाया गया। क्या है? मरीज द्वारा आज खाना खाया गया। यहाँ ने हटाकर हमने द्वारा लगा दिया। सिंपल है एक चीज, कर्तवाच्य से कर्मवाच्य बनाना बहुत आसान है, सिर्फ आपको कर्ता के साथ द्वारा लगाना है और उसी के हिसाब से क्रिया में बदलाव कर देना है, कुछ नहीं करना है। ये सबसे आसान जो है वो vachya परिवर्तन है। नंबर एट है, दादी जी अखबार पढ़ते हैं। दादा, दादी जी अखबार पढ़ती हैं होगा, सॉरी यहाँ पर दादाजी लिखा है, दादी लिखा है, दादी जी अखबार पढ़ती हैं। दादी जी अखबार पढ़ती हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए दादी जी अखबार पढ़ती हैं हो गया, यहाँ पर दादी जी कर, जो करता है उनके साथ हमने सिर्फ द्वारा लगाया, और जब हम लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, दादी जी द्वारा अखबार पढ़ा जाता है। पढ़ा गया की जगह आप अगर गया नहीं लगाना चाहते हो तो जाता है भी तो लगाओगे तो भी सही है, ठीक है। जो नियम है कर्मवाच्य में जाता है लगता है, तो हमने जाता है लगा दिया। दादी जी द्वारा अखबार पढ़ा जाता है। फिर आते हैं, गेंदबाज ने चार विकेट लेकर मैच जिताया, ठीक है। तो यहाँ गेंदबाज ने है, ने की जगह हमने द्वारा लगाया, गेंदबाज द्वारा चार विकेट लेकर मैच जिताया गया या जिताया जा गया या जिताया जाता है, दोनों ही कंडीशन में सही है। हम्म माँ ने खाना पका लिया, तो यहाँ पर हमने क्या लिखा, ने की जगह द्वारा लिखाया, माँ द्वारा खाना पका लिया गया है। क्योंकि देखो यहाँ पर बात ये हो रही है, कोई चीजें होती हैं वर्तमान में चल रही हैं, कोई चीजें भूतकाल में हो गई हैं, कोई चीजें भविष्य में होंगी, उसी हिसाब से होगा। अब जैसे यहाँ पर माँ द्वारा खाना पका लिया गया, ये भूतकाल हो गया, तो यहाँ जाता है लगेगा ही नहीं, यहाँ पे कंटिन्यूअस टेंस लग ही नहीं सकता। बात तो ये है ना, क्योंकि यहाँ पर ये काम हो गया इसलिए गया लग रहा है। अब जैसे यहाँ दादी जी अखबार पढ़ती हैं तो मतलब अभी भी पढ़ रही हैं, बात क्या है, अभी भी पढ़ रही हैं, तो उस कंडीशन में पढ़ा गया इसने जब लगाया तो ये पास्ट टेंस में हो गया, जबकि वो हमें नहीं करना है, वो अभी भी पढ़ रही है इसलिए हम क्या लिखेंगे, पढ़, क्या कहते हैं, पढ़ा जाता है।
तो ये आपको इसलिए यहाँ पर मुझे ये अटपटा लग रहा था, इसलिए मैंने काटा। क्यों? क्योंकि कुछ चीजें जो है वो कंटिन्यूअस में है तो जाता है या जाती है सही है, लेकिन कुछ चीजें जो पास्ट में हो गई उसके लिए हम गया ही लिखेंगे ना, उसके लिए हम गया लिखेंगे। तो वही चीजें यहाँ पर। अब यहाँ पर जैसे गेंदबाज द्वारा चार विकेट लेकर मैच जिताया गया, वो तो पास्ट हो गया ना, उसने जिता दिया, इसलिए यहाँ पर गया लगा। हम्म, वही चीज हुआ, माँ द्वारा खाना पका लिया गया, ये काम हो चुका है। अगर हम बोलते हैं माँ, माँ ने, माँ खाना पकाती है, अगर इसी जगह सेंटेंस होता माँ खाना पकाती है, तो अगर उसकी जगह हम यहाँ पर लिख देते तो तब हम यहाँ पर होता है माँ द्वारा खाना पकाया जाता है, क्योंकि अगर वो अभी काम हो रहा है यानी कि प्रेजेंट टेंस में हो रहा है तब जाता है लगता है, लेकिन अगर वो पहले हो चुका है तो उस कंडीशन में हम जो है जाता है नहीं लगा सकते। चलिए आगे देखिए, सच्चे मित्र विपत्ति में मदद करते हैं। अब ये बात क्या है, ये प्रेजेंट टेंस अभी का है, तो वहां पर क्या है, सच्चे मित्रों द्वारा विपत्ति में मदद की जाती है। तो सबसे पहले तो हमने द्वारा लगाया, अब ये चूंकि अभी प्रेजेंट की बात है इसलिए हमने जाती है लगा दिया। ठीक है, क्लियर हो रहा है ना। जब हम कह रहे हैं ना, जब हम vachya परिवर्तन करेंगे तो हमें बहुत सारी चीजें नई सीखने और समझने को मिलेंगी, वही चीज यहाँ पर हो रही है। अब है बाल गोविंद भगत प्रभातियां गाते थे, हो गया पास्ट टेंस हो गया। बाल भगत बाल गोविंद भगत प्रभातियां गाते थे, तो बाल गोविंद भगत जो है के साथ हमने के द्वारा लगाया, प्रभातियां गाई जाती थी, अब ये भी पास्ट टेंस में हुआ, या गाई गई, गाई गई, हम ऐसे भी लिख सकते थे। तो जो पास्ट टेंस के हिसाब से जो सहायक क्रिया रिक्वायर्ड है हम वही लगाएंगे। तो यहाँ पर हमने एक नई चीज़ और सीखी कि जब हम तब्दीलियाँ करते हैं तो टेंस के अकॉर्डिंग ही हमारी सहायक क्रियाएं लिखती हैं। जो चीज़ें पास्ट में हो चुकी हैं वो पास्ट के अकॉर्डिंग क्रिया गई या जाई जाती थी जैसी जो क्रियाएं हैं सहायक वो लग सकती हैं। तो ये हो गया, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। अब आते हैं नंबर टू पे। नंबर टू क्या है, कर्तवाच्य से भाववाच्य में बदलना। तो अब अभी हमने कर्तवाच्य से कर्मवाच्य में बदला, अब हम कर्तवाच्य से भाववाच्य में बदलेंगे। भाववाच्य में रुक रूप से निषेधात्मक वाक्य होते हैं, मतलब मोस्टली जो हैं वो आपके निगेटिव सेंटेंस होंगे जिसमें ना, नहीं जैसे शब्द आएंगे। भाववाच्य बनाते समय ने परसर्ग हटा कर से जोड़ दिया जाता है तथा क्रिया में आवश्यक बदलाव कर दिया जाता है। तो जब हम कर्तवाच्य से भाववाच्य में बदलते हैं तो सबसे पहले ने परसर्ग हटाते हैं और हम से लगा देते हैं। पहली रिक्वायरमेंट तो हमें ये करनी है, जिसमें असमर्थता है, ध्यान रखना, जिसमें असमर्थता है और फिर उसी की ज़रूरत के हिसाब से हम उसकी क्रियाएं लगाते हैं। कैसे देखिए, सबसे पहला क्या है, यह तैराग तेज तैरता है, ठीक है, ये तैराक तेज, जिसमें देखो अब सिंपल सी चीज है, हमने बोला निषेधात्मक वाक्य होते हैं, लेकिन प्रायः यानी कि मोस्टली निगेटिव सेंटेंस होते हैं, सारे निगेटिव होंगे ये जरूरी नहीं। अब आपको जहां निगेटिव सेंटेंस होंगे वहीं से लगाना है। हम्म, अब क्या हुआ, यह तैराग तेज तैरता है, ठीक है, तो अब यहां पर क्या है, तेज तैराक दौड़ते, यहां पर तैराक, सबसे पहले आप यहां पर देखिएंगे तो तैरता जो है हमारी क्रिया, ये किससे संबंधित है, ये कर्ता से संबंधित है। तैरता है क्रिया तैराक से संबंधित है, ठीक है। अब जब यहीं पे आ जाएं, यह की जगह सबसे पहले तो इस कर देंगे, क्यों, क्योंकि यहाँ हमें इसे भाव प्रधान बनाना है। फिर है द्वारा से लगा नहीं सकते, द्वारा लगा दिया, तेज तैरा जाता है। अब इसको कैसे बोलेंगे कि आप मैम ये भाववाच्य में बदल गया, सिंपल मैं बताती हूँ। सबसे पहले यहाँ पर तैरा जाता है जो क्रिया है, इसे संबंध किससे करोगे, क्या यहाँ पर कर्म है, पहली चीज बताइएगा, कर्म है इस पूरे में, क्या तैरा जाता है, कोई उत्तर नहीं है, तो यानी कि कर्म नहीं है। पहली चीज क्या है, यहाँ कर्म नहीं है। तो भाववाच्य बनाने की पहली शर्त है कि जितने भी हैं सभी अकर्मक रहेंगी, जितनी क्रिया हैं वो सभी अकर्मक रहती है। तो यहाँ पर आप देख रहे हो कर्म नहीं है, क्रिया अकर्मक है। दूसरा क्या था, क्रिया हमेशा एक वचन में रहती है, क्रिया हमेशा क्या थी, एक वचन में रहती है भाववाच्य में। तैरा जाता है, जाता है, अगर बहुवचन होते तो जाते हैं होता, तो एक वचन है। तीसरा क्या था, पुरलिंग होती है, क्रिया हमेशा आपकी पुरलिंग होगी, क्या होगी, पुरलिंग होगी, ठीक है। तो ये तीनों ही जो शर्तें हैं वो इस वाक्य के साथ पूरी हो रही हैं। हम्म, अकर्मक है, एक वचन है, पुरलिंग है, सिंपल एक चीज आ रही है। हाँ, तो वही चीज देखिए यहाँ पर तैरा जाता है जो मात्र एक हमारा कर्ता है उसके साथ भी संबंधित नहीं है। तो भाववाच्य में हमने क्या बताया था, क्रिया या तो कर्म से, कर्म कर्ता में कर्तवाच कर्ता से संबंधित होती है, कर्मवाच्य में क्रिया कर्म से संबंधित होती है, भाववाच्य में क्रिया ना कर्ता से संबंधित होती है ना कर्म से संबंधित होती है, वो अपने आप में महत्वपूर्ण होती है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं क्रिया ये अपने आप में महत्वपूर्ण है, ये किसी से संबंधित नहीं है। तो आपको पहचानने का सबसे अच्छा तरीका है, या जब आप वाक्य परिवर्तित करो तो ये ध्यान रखना कि क्रिया को ना कर्ता पर डिपेंड करना, और कर्म तो होगा ही नहीं, सिंपल सी बात है, क्योंकि ये हमेशा अकर्मक रहेगी, इसलिए कर्म से संबंधित रहती ही नहीं है, ये अपने आप में उसे महत्वपूर्ण करना है। हम्म, घायल व्यक्ति उठ नहीं सका, घायल व्यक्ति उठ नहीं सका, तो यहाँ पर कौन उठ नहीं सका? घायल व्यक्ति। तो उठ नहीं सका किससे संबंधित है? घायल से, तो ये कर्तवाच्य है, हमने निकाल लिया। घायल व्यक्ति से उठा नहीं जाता, तो हाँ, पहला चीज अभी हमने क्या बताया था आपको, जब हम कर्तवाच्य से भाववाच्य में बदलते हैं और नकारात्मक या निषेधात्मक वाक्य हैं जहां पर नहीं जैसा वर्ड लगा हुआ है, वहां पर हमेशा कर्ता के साथ हम से लगा देते हैं। ठीक है, तो कर्ता के साथ हमने, घायल व्यक्ति के साथ हमने से लगा दिया। देखिए यहाँ पर घायल व्यक्ति के साथ हमने से लगा दिया। हम्म, फिर अब उठा नहीं जाता, ठीक है, अब यहाँ पर आप बोलो कि यहाँ पर भी उठ नहीं सका तो घायल व्यक्ति से संबंधित था, लेकिन उठा नहीं जाता, क्या नहीं उठा जाता, कौन नहीं उठा जाता, दो चीजें। कर्ता के लिए हम कौन लगाते हैं, कर्म के लिए क्या लगाते हैं। ठीक है, दोनों ही प्रश्न कर लो, क्या उठा नहीं जाता और कौन उठा नहीं जाता। तो सबसे पहले अगर हम बोलते कौन, तो हम क्या बोलते, कौन उठ नहीं सकता, हम उठा नहीं जाता लगाते ही नहीं उसके साथ। अगर हम सिंपल तुमसे पूछते कौन उठ नहीं सकता, हम ये पूछते, और अगर हम क्या लगाते तो क्या नहीं उठ सकता, हम ये पूछते। उठा नहीं जाता का जो मतलब निकला उसका मतलब सीधे सीधे ये हो गया कि ये अपने आप में महत्वपूर्ण हो गया। हम्म, ये आपका भाववाच्य में। अब इसमें आप देखो तीनों ये ये तीनों नियम फॉलो होने चाहिए। पहली चीज क्रियाकर्मक, बिल्कुल अकर्मक, क्योंकि इस वाक्य में कर्म है ही नहीं। तीसरी चीज एक वचन, बिल्कुल एक वचन है, पुल्लिंग है, पुल्लिंग है। तीनों ही ये शर्तें ये पूरी कर रहा है। मैं प्रतिदिन नहाता हूं, मैं प्रतिदिन नहाता हूं। अब यहाँ क्रिया है नहाता हूं, अब ये किससे संबंधित है, कौन नहाता। मैंने क्या बोला, कर्ता पता करना है तो आपको क्वेश्चन करना पड़ेगा कौन नहाता है, कौन लगाना पड़ेगा, कौन नहाता है, मैं नहाता हूं, सिंपल। तो ये तो कर्तवाच्य क्रिया कहाँ से संबंधित है, कर्ता से संबंधित है। अब आते हैं मेरे द्वारा प्रतिदिन नहाया जाता है। सबसे पहले क्या हमने बोला कि आपको जो है वो द्वारा लगाना है, से कहाँ लगाना है, जहां नकारात्मक वाक्य होंगे, तो यहाँ नकारात्मक नहीं है तो हमने द्वारा लगा दिया, तो द्वारा लगा दिया, हम्म, हो गया, कर्ता के साथ द्वारा लगा के। फिर प्रतिदिन नहाया जाता है, अब नहाया जाता जो क्रिया है ये क्या है, आप देखो यहाँ पर पहली चीज ना ये कर्ता से संबंधित ना ये कर्म से संबंधित, ये अकर्मक है, एक वचन है, पुल्लिंग है, तो ये हमारा क्या हो गया, आपका भाववाच्य से संबंधित, ये यानी कि हमारी फीलिंग से संबंधित हो गई। हम्म, चलो घूमने चलते हैं। अब चलो घूमने चलते हैं, पहली बात तो आप देख रहे हो कि यहाँ पर कर्ता मिसिंग है, कर्ता है ही नहीं, ठीक है। अब इस इस कंडीशन में आप कैसे बोल सकते हो कि ये कर्तवाच्य है? अब मैं बताती हूँ कैसे। कुछ सेंटेंस, जैसे हमने बताया था कर्मवाच्य में कुछ ऐसे सेंटेंस होते हैं जिसमें कर्ता नहीं होता है, ठीक है, तो वो तो चलो कर्म मौजूद रहेगा, लेकिन कर्ता जो है वो हिडन रहता है। कर्ता क्या हो रहता है, हिडन रहता है, क्योंकि ये एक ऐसा सेंटेंस है कि जो घूमने जा रहा है वो खुद बोल रहा है। अब मैं ही बोलूं कि चलो घूमने चला जाए, तो यहाँ पर मैं करता हूँ ना, तो मैं इसलिए बोल रही हूँ, मैं भी तो जाऊंगी घूमने, अगर आप सब लोग मेरे साथ चलोगे तो मैं भी चलूंगी, तो मैं खुद करता हूँ इस कंडीशन में। तो चलो घूमने चलते हैं में जो करता होता है उसी के द्वारा ये वक्तव्य बोला गया है, इसलिए ये कर्तवाच्य। अब आ जाते हैं इसको जब हमें बनाना हो भाववाच्य तो क्या है, चलो घूमने चला जाए। अब यहाँ चलो घूमने चला जाए, ना हम ये कह रहे हैं कि हम चल रहे हैं, ना हम ये कह रहे हैं कि तुम सब चलो। हमने सिर्फ अभी मन में प्लानिंग बनाई है कि चलो घूमने चला जाए। मतलब जब हम लोग प्लान करते हैं ना, तो प्लान करते समय क्या होता है, सारी प्लानिंग हमारे दिमाग में होती है। कहाँ होती है? दिमाग में। ये इसे हमने अभी तक इम्प्लीमेंट नहीं किया होता, इसलिए ना उसमें कर्ता शामिल होता है ना कर्म शामिल होता है, उसमें सिर्फ हमारी फीलिंग्स शामिल होती है कि हम वहाँ जाएंगे, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, हम चलो गोवा चलते हैं, गोवा जाके वहाँ हम समुद्र किनारे जाएंगे, हम राइड्स करेंगे, बीचेस पे बैठेंगे। तो ये सारी चीज़ें क्या होती है, ये हमारे दिमाग में है। कहाँ है? दिमाग में। अभी तक हमने ये काम किया नहीं है, तो वो अभी तक क्या है, मेरे दिमाग में होने के कारण मेरी फीलिंग से अटैच है। तो उस कंडीशन में हम वहां पर चला जाए कि चलो घूमने गोवा चला जाए, ये चीज होती है हमने मन में रखी। अगर हम इसे बोलें कि अभी हम करता मैं घूम मैं घूमने गोवा जा रहा हूं, मैं बोलूंगा। अब अगर इसको हम कर्मवाच्य में बोलें तो मेरे द्वारा, हम सब के द्वारा गोवा घूमने जाया जा रहा है, ठीक है। तो क्या है, हम सब हम सब के द्वारा घूमने, हम सब के द्वारा गोवा घूमने जाया जाएगा। सिंपल एक चीज है। तो यहाँ पर क्रिया जो है हम कर्ता पे डिपेंड कर रहे हैं, कर्म पे डिपेंड कर रहे हैं कि हमारी फीलिंग्स में है, यानी कि ये सारी चीजें सिर्फ हमारे मन में है, ये चीज होती है। भाव का मतलब होता है कि उस चीजों को हम इम्प्लीमेंट नहीं कर रहे हैं, सिंपल सी चीज है, वो सिर्फ हमारे मन में। इसीलिए कहा गया है भाववाच्य में मोस्टली निषेधात्मक वाक्य आते हैं, क्योंकि ये सारी चीजें हम कहीं पर भी एक्टिवली करते नहीं हैं, हमारे दिमाग में रहती हैं, हमारे मन से कनेक्टेड रहती हैं, इसीलिए इसमें मोस्टली निषेधात्मक वाक्य रहते हैं।
बच्चे शांत नहीं बैठ सकते। अब यहाँ पर क्या है, बच्चों से शांत नहीं बैठा जाता। अब यहाँ पर ये चीज गलत हो गई, यहाँ द्वारा की जगह से हमने बोला था नकर, जितने भी आपके नकारात्मक वाक्य होंगे उसमें से लगेगा, तो यहाँ पर हमने से लगा दिया, यहाँ द्वारा लगा था, ये गलत था। तो बच्चों से शांत नहीं बैठा जाता, ठीक है। तो यहाँ पर बैठा जाता जो शब्द, ये जो हम ले रहे हैं, ये हमने क्या कर दिया, इसे हमने पूरी तरीके से फ्री कर दिया अपनी फीलिंग पे। हम ये नहीं बोल रहे हैं कि बच्चे शांत नहीं बैठ रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर तो कर्म है ही नहीं, तो इस कंडीशन में बच्चे जो है वो कौन होंगे, वो कर्ता है। क्रिया कर्ता से संबंधित ना करके उसको फ्री कर दो, वो सीधे सीधे भाववाच्य में बन जाएगा। हम्म फिर आते हैं विनय जोर जोर से हंस रहा है। अब विनय जोर जोर से हंस रहा है, विनय द्वारा, सबसे पहला नियम जो है वो हमने द्वारा लगा दिया, से या द्वारा तो लगाना ही पड़ेगा आपको, क्योंकि हमें अगर कर्ता को उस पूरे वाक्य में से महत्वहीन करना है तो से या द्वारा लगाना पड़ता है। द्वारा लगाया, जोर जोर से हंसा जाता है, तो ये हंसा जा रहा है, अब हंसा जा रहा है, देखो अब मुझे ये बताइए क्या ये सही है, हंसा जा रहा है? बिल्कुल सही है। अब ये किस कंडीशन में सही है मैं आपको बता दूं कैसे सही है, क्यों, क्योंकि ये जा रहा है, हम ये नहीं कह रहे हैं कि वो मैं हंस रहा हूं या वो हंस रहा है, हम ये कह रहे हैं जा रहा है, मतलब वो चीजें चली रही हैं, इसलिए ये भाववाच्य में आ रहा है। नेक्स्ट है नंबर सेवन, नाविक नदी में तैर रहा है। क्या है, नाविक नदी में तैर रहा है। अब नाविक हमारा करता है तो सीधे इसके बाद नाविक के बाद हमने द्वारा लगा दिया, नदी में तैरा गया या तैरा जाता है, कुछ ऐसा लगा सकते हो, क्योंकि यहाँ पर सिंपल सी चीज है, क्रिया को हमें हमेशा फ्री कर देना है, ना हमें उसे कर्ता के साथ अटैच करना है और कर्म उसके अंदर है नहीं, तो इसमें क्रिया ऐसे लेनी है कि वो अपने आप में महत्वपूर्ण हो जाए। आगे सेंटेंस देखते हैं। नंबर एट, दुनिया दुखियारी हंस भी ना सकी। क्वेश्चन क्या है आपका, दुखियारी हंस भी ना सके, ये क्या है आपका कर्तवाच्य, क्योंकि जो सकी है वो किससे कनेक्टेड हो रहा है, यहाँ पर दुखियारी से। सकी किससे कनेक्टेड है, दुखियारी से। दुखियारी कौन है, कर्ता है। अब यहाँ पर ना है यानी कि निषेधात्मक है तो से लगाना पड़ेगा, हमने से लगा दिया। हंसा भी ना गया, ठीक है, हंसा भी ना गया। अब यहाँ पर हमने गया जो सो लगाया, देखो सिंपल सी चीज है, जो गया तो हम क्या सिंपल ये जो लगा रहे हैं यहाँ पर हम ऐसी शब्द लगा रहे हैं जिनसे हमारी फीलिंग्स का बयां हो। हम ऐसे बोल सकते हैं, हाय बेचारी दुखियारी हंस भी नहीं सकती है, नहीं सकती है तो मतलब वो कर्म नहीं कर पा रही है, हंस, हंसने से कनेक्टेड हो गया। अगर भाव से कनेक्टेड करना है हमें तो वो चीज़ें हमें इस तरीके से बोलनी है जैसे हम अपने मन की बात बोलते हैं। हाय बेचारी से हंसा भी ना गया, इतना उसको तकलीफ है कि हंसा भी, मतलब हंसा भी नहीं गया कि मतलब उसके पीछे है दुखियारी है, यानी कि उसको बहुत सारा दुख है। रात भर कैसे जागेंगे, क्या है रात भर कैसे जागेंगे, तो यहाँ पर रात भर कैसे जागा जाएगा, ठीक है, कैसे जागेंगे मतलब ये काम कैसे होगा, कर्म कैसे होगा, बात ये हो रही है। फिर उसके बाद अगर फीलिंग पे करोगे तो कैसे जागा जाएगा, अरे यार ये तो बड़ा मुश्किल काम हो रहा है, जागा जाए, जागा जाएगा मतलब रात भर जागना बहुत ही टफ काम हो गया, हम ये सोच के ही परेशान हैं, यानी कि हमारा दिमाग टेंशन में है, बहुत मुश्किल काम है। फिर एक किसान खेत में सोता है, क्या है, किसान खेत में सोता है, तो किसान यहाँ क्या है आपका कर्ता, उसके साथ हमने द्वारा लगा दिया, पहला पहला नियम ये किया। जब भी कर्तवाच्य से भाववाच्य बनाना या कर्तवाच्य से कर्मवाच्य बनाना, से या के द्वारा या द्वारा लगेगा ही लगेगा, ये नियम हो गया। दूसरी चीज, कर्मवाच्य में सकर्मक रहेगा, कर्म पर डिपेंड क्रिया करनी है, भाववाच्य में उसे पूरी तरीके से फ्री कर देना है, ठीक है। तो यहाँ किसान द्वारा खेत में सोया जाता है, क्या हो जाएगा, खेत में सोया जाता है। मोटा व्यक्ति भाग नहीं सकता, यहाँ पर नहीं होने के कारण मोटे व्यक्ति से भागा नहीं जाता है, ठीक है, या मोटे व्यक्ति से भागा नहीं गया, ये भी कर सकते हो। हम्म? हम गर्मियों में छत पर सोते हैं, तो क्या होगा, हमारे द्वारा। अब आप कहाँ बोलोगे, क्योंकि भाई हमने बताया ना थोड़े से तो चेंजेस आपको अपने हिसाब से करने पड़ेंगे, नियम से हटके भी। तो हमारे, हम, हम क्या होता है, सिर्फ यहाँ पर एक आ रहा है, अब चूंकि इसे हम भाव पे कर रहे हैं तो इसलिए इसे हमारे करना पड़ेगा। हमारे द्वारा गर्मियों में छत पर सोया जाता है। अमित दौड़ नहीं सकता, तो अमित यहाँ कोई काम नहीं कर सकता, तो अमित से हो जाएगा, अमित से दौड़ा नहीं जाता। फिर आते हैं, दादाजी प्रतिदिन पार्क में टहलते हैं, दादाजी द्वारा प्रतिदिन टहला जाता है। अब दादाजी करते हैं तो द्वारा लग गया, टहला जाता है, तो इसको हमने क्रिया को कर्ता से फ्री कर दिया। अभी वहां कर्ता सा टहलते हैं, टहलते किससे कनेक्टेड है, दादाजी से, तो हमने वहां क्रिया में इस तरीके से बदलाव किया जिससे जो है वो फ्री हो जाए, तो हमने उसको फ्री कर दिया।
ठीक है, समझ में आ गया। जो मेन चीजें आपको ध्यान रखनी है कि जब आप कर्तवाच्य, पहली बात तो कर्मवाच्य भाववाच्य में बदलेगा नहीं और भाववाच्य कर्मवाच्य में बदलता नहीं, क्योंकि कर्मवाच्य हमेशा सकर्मक रहता है और भाववाच्य हमेशा अकर्मक रहता है। ठीक है, तो इसलिए ये दोनों आपस में इंटर इंटरचेंज नहीं हो सकते, ये एक मेन बेसिक रूल है। ठीक है, तो भाववाच्य से हम नहीं बदल सकते, लेकिन जब हम कर्तवाच्य से बदलते हैं तो इसमें पहला नियम ये है कि हमें अगर नकारात्मक शब्द है तो से लगाना है, अगर नकारात्मक वाक्य है तो से लगाना है, नहीं तो आप द्वारा लगा के काम कर सकते हो। और कर्तवाच्य में क्रिया जो है वो कर्ता से संबंधित है, भाववाच्य में उसको हमेशा स्वतंत्र कर दो, फीलिंग से संबंधित कर दो, जिसके लिए गया, जाता है, ऐसे जैसे शब्द को आप लगा सकते हो। ठीक है, अब आते हैं नंबर थ्री, कर्मवाच्य से कर्तवाच्य में। किसमें बदलने वाले हैं अब हम? कर्मवाच्य से। अभी हमने कर्तवाच्य से हमने किसमें देखा, सबसे पहले हमने देखा कर्तवाच्य से कर्मवाच्य में बदला, फिर दूसरा हमने देखा कर्तवाच्य से भाववाच्य में बदला। अब हम नंबर थ्री देखने जा रहे हैं कर्त कर्मवाच्य से कर्तवाच्य में बदलना, यानी कि नंबर टू वाला vachya, कर्मवाच्य से कर्तवाच्य में। देखिए क्या है, किसान द्वारा खेत में खाद डाली जाती है। बहुत आसान है ये, इसमें द्वारा जैसा शब्द हटाना है और क्रिया को कर्ता पर डिपेंड कर देना है। ठीक है, अब यहाँ पर आप देख रहे हो किसान द्वारा खेत में खाद डाली जाती है, ये हमेशा सकर्मक रहेगी। तो जब इसको तब्दील हम करेंगे तो भाई जाहिर सी बात है सकर्मक को सकर्मक में ही तब्दील करना है, ऐसा तो है नहीं, क्योंकि कर्तवाच्य में सकर्मक और अकर्मक दोनों तरह की क्रियाएं रहती हैं। अब यहाँ है किसान द्वारा खेत में खाद डाली जाती है, तो यहाँ किसान करता है। अब यहाँ पर बताओ कर्म क्या है, तो कर्म को कैसे पता करना था, कर्म को पता करने के लिए हमें क्रिया के साथ क्या जोड़ देना था। अब यह है क्या डाली जाती है, तो आंसर मिला खाद डाली जाती है, तो खाद हो गया हमारा कर्म। ठीक है, पहला ध्यान से समझो, उसके बाद बहुत इजी तरीके से समझते चले जाएंगे। अब डाली जाती है, क्या डाली जाती है, खाद डाली जाती है, कर्म निकाल लिया हमने। अब हमने क्या बताया था कि कर्तवाच्य में क्रिया कर्ता पर कर्ता से संबंधित रहती है और कर्मवाच्य में कर्म से संबंधित रहती है। अब चूंकि ये कर्मवाच्य है तो कैसे, अब खाद जो है वो स्त्रीलिंग डाली जाती है, तो अब हम बोल दें कि तो किससे संबंधित, कुछ स्त्रीलिंग ले आओ, खाद की खाद तो हमने डाली जाती है, ये स्त्रीलिंग है, अब इसकी जगह कुछ पुल्लिंग ले आओ, पानी ले आओ, पानी पुल्लिंग होता है, तो किसान द्वारा खेत में पानी डाला जाता है, क्या होगा, पानी डाला जाता है। तो क्रिया किससे संबंधित हो गई, आपका कर्म से संबंधित। ठीक है, अब जब इसको बदलेंगे तो पहला नियम, आपको द्वारा हटाना है। पहला नियम क्या करना है? द्वारा हटा देना है। द्वारा या से जो कुछ भी लगाया हटा देना है। क्यों? क्योंकि द्वारा और से लगाने से जो है कर्ता का महत्व कम होता है, खत्म हो जाता है। तो हमें ये दोनों हटाने हैं। जरूरत है तो ने लगाइए, नहीं जरूरत है तो ने मत लगाइए। और क्रिया को कर्ता पर डिपेंड कर देना है, ठीक है। अभी यहाँ क्रिया कर्म पर डिपेंडेंट है और जब हम कर्तवाच्य में बदलेंगे तो क्रिया को हम किस पे डिपेंड कर देंगे? कर्ता पर डिपेंड कर देंगे। कैसे देखिए, किसान द्वारा खेत में खाद डाली जाती है, किसान हमारा कर्ता है, खेत में खाद डालते हैं, किसान खेत में खाद डालते हैं। अब या किसान द्वारा खेत में डाली जाती है तो किसान खेत में खाद डालता है कर सकते हैं, यहाँ इन्होंने बहुवचन कर दिया। अच्छा, इसमें एक चीज और आपको इंपॉर्टेंट, चलिए इसी बहाने अब बताने की याद आ गई हमको, कि कभी भी जब भी आप वाक्य बदलोगे, आप कर्मवाच्य से भाववाच्य, सॉरी कर्मवाच्य से कर्तवाच्य करो या कर्तवाच्य से भाववाच्य करो, कर्तवाच्य से कर्मवाच्य करो, कभी भी करो, उसके अर्थ में तब्दीली नहीं आनी चाहिए, उसके वचन में तब्दीली नहीं आनी चाहिए, उसके काल में तब्दीली नहीं आनी चाहिए। ये मस्ट चीज ध्यान रखना। वाक्य परिवर्तन हो, vachya परिवर्तन हो, किसी भी तरह का परिवर्तन हो, मैंने अभी तक आपको वाक्य पढ़ा दिया, अब मैं आपको vachya पढ़ा रही हूँ। जब भी आप परिवर्तन करोगे, जो एक्चुअल जो सेंटेंस है उसका लिंग, वचन, काल कभी भी नहीं बदलना चाहिए। ये पहला रूल होता है। इस दो तीनों को बिना छुए अगर आप वाक्य परिवर्तित करते हो तो सही तरीके से वाक्य बदलता है। लेकिन यहाँ पर ये मिस्टेक हुई है, इस वाक्य से जब इस वाक्य में बदला गया तो ये एक वचन से बहुवचन में बदल गया, ये गलत है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, किसान खेत में खाद डालता है होगा, क्या होगा, डालता है। ये बहुत जरूरी है, जो अच्छा हुआ यहाँ मिस्टेक आ गई ताकि मैंने आपको ये सारी चीजें बता दी। तो यहाँ पर डालता है, कौन डालता है, किसान डालता है। अगर हम बोल दें औरत खेत में खाद डालती है होता है, तो इस तरीके से ये किसमें हो गया, किसान यानी कि कर्ता से संबंधित हो गया। चलिए देखिए, एडिसन द्वारा बल्ब का आविष्कार किया गया। अब क्या किया गया, आविष्कार किया गया, ठीक है। अगर हम आविष्कार की जगह कुछ और डाल दें, खोज डाल दें, तो क्या होगा, एडिसन द्वारा बल्ब की खोज की गई हो जाता। यानी कि जब हम कर्म की लिंग बदल रहे हैं तो यहाँ पर क्रिया बदल रही है, तो इस तरीके से ये कर्म से संबंधित क्रिया हो गई। अब आते हैं, एडिसन ने बल्ब का आविष्कार किया, तो यहाँ जो हमने किया वो एडिसन से संबंधित कर दिया, ना कि आविष्कार से हमने, क्योंकि हमें यहाँ कर्ता से संबंधित करना था, तो हमने आविष्कार से हटाकर इसे एडिसन पर कर दिया, ठीक है। फिर नेक्स्ट आते हैं, लोगों द्वारा मंत्री का स्वागत किया गया। लोगों द्वारा, तो यहाँ पर द्वारा हमें हटाना है, पहला नियम, तो हमने अगले लोगों ने आ गया।
स्वागत क्या किया? स्वागत किया, तो ये कर्म है हमारा, किया गया इससे संबंधित है। फिर लोगों ने मंत्री का स्वागत किया, अब किया जो है किसने किया? लोगों ने किया, तो यहाँ पर देखिए हमने ने लगा दिया। हम्म, जैसे ही आप द्वारा हटाओगे सेंटेंस अपने आप कर्ता पर डिपेंड हो जाएगा। आपको बस द्वारा से या के द्वारा जो परसर्ग लगे हैं उन्हें आपको सिर्फ हटाना है उसमें से, और जैसे ही आपने हटाया ये अपने आप में वो क्रिया पर ही कर्ता पर डिपेंड हो जाएगा। नेताजी द्वारा अदालत में गवाही दी गई, द्वारा हटा दो सबसे पहले, यहाँ पर क्या दी गई? गवाही, ये कर्म है, ठीक है, नेताजी कर्ता है। अब हमें क्या करना है, इसको हटाकर इसको महत्व देना है, तो नेताजी द्वारा हटाकर हमने ने लगा दिया। अस अदालत में गवाही दी, दी किससे कनेक्टेड, किसने दी? नेताजी ने दी। दी किससे कनेक्ट कर दिया हमने? नेताजी से कनेक्ट कर दिया। फिर आते हैं मुझसे यह वजन नहीं उठाया जाएगा। अब यहाँ पर से लगा है, ये देखो, हम्म, से लगा हुआ है ना, तो से को हटाकर हमें यहाँ पर ने जरूरत नहीं है तो हमने हटा दिया। तो हमने क्या किया, मैं यह वजन नहीं उठा सकूंगा, तो सकूंगा की वजह से ये मैं पे कनेक्ट हो गया, किस पर? मैं से। जबकि मुझसे यह वजन नहीं उठाया गया, क्या नहीं उठाया गया? वजन नहीं उठाया गया, तो ये किससे? वजन से कनेक्टेड था। और यहाँ पर सकूंगा किससे कनेक्टेड है? मैं से कनेक्टेड है। सिंपल आपको करना है, जब भी वाक्य परिवर्तन करने हैं चेंजेस आपको सिर्फ सहायक क्रियाओं में करना है, क्रिया में भी आएगा, क्रिया सहायक क्रिया में ही बदलाव आना है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना। यहाँ पर आप देख रहे हो सभी जगह जो है क्रियाओं में ही तब्दीलियां आई हैं, वहां से यहाँ जब हम बदल रहे हैं तो सहायक क्रियाएं जो है वो बदल रही हैं। अब आते हैं नंबर सिक्स, रमा द्वारा बुढ़िया को सड़क पार कराई गई। क्या है? रमा द्वारा बुढ़िया को सड़क पार कराई गई। यहाँ पहले आपको द्वारा हटाना है, क्या पा, क्या पार कराई गई? पार कराई गई क्रिया है, क्या पार कराई गई? सड़क पार कराई गई। तो ये जो है इसे हमें किस पे, ये अभी कर्म पे डिपेंडेड है, इसे हमें कर्ता पर डिपेंड करना है। तो क्या है, रमा ने, सबसे पहले द्वारा हटाकर ने कर दिया हमने, ये कर्ता हो गया, ये हमारी क्रिया है पार कराई। तो यहाँ पर होगा क्या, रमा ने बुढ़िया को सड़क पार कराई। अब यहाँ पर आप देखो रमा ने पार कराई, ये स्त्रीलिंग है रमा, यहाँ क्रिया स्त्रीलिंग है। तो चलो अब इसको हम चेक करते हैं। अगर हम रमा की जगह हम कर लेते हैं यहाँ पर विशाल, विशाल ने बुढ़िया को सड़क पार कराई, ठीक है, तो क्या होगा, रमा द्वारा, रमा द्वारा था यहाँ पर, रमा द्वारा बुढ़िया को सड़क पार कराई गई, तो यहाँ रमा ने बुढ़िया को सड़क पार कराई, ये हो गया। यहाँ पर हमने लिखा अगर विशाल, विशाल ने बुढ़िया को सड़क पार कराई, तो सीधे सीधे हमने किससे कनेक्ट किया, हमने इसको इससे कनेक्ट कर दिया। हम्म, मंत्री द्वारा सड़क का उद्घाटन किया गया। मंत्री हैं, कर्ता, इसके साथ द्वारा लगा है, हमने हटाकर नहीं कर दिया। सड़क का उद्घाटन किया, किया किसने किया? मंत्री ने किया। ठीक। पुलिस द्वारा लाठी चार्ज किया गया, द्वारा हटा दीजिए, ने लगा दीजिए। पहला काम, पहली चीज ये करनी, जब भी कर्मवाच्य से कर्तवाच्य में बदलना है आपको यहाँ पर जो है द्वारा हटाकर ने लगाना है। अब किसने कर दिया? यहाँ पुलिस ने कर दिया, तो ये कर दिया किससे कनेक्टेड हो गया? पुलिस से कनेक्टेड हो गया। फादर द्वारा रिश्ते बनाकर तोड़े नहीं जाते थे, ठीक है, फादर बुलके द्वारा रिश्ते बनाकर तोड़े नहीं जाते थे, द्वारा हटा दीजिए, यहाँ पर फादर रिश्ते बनाकर तोड़ते नहीं थे, तोड़ते नहीं थे, हमने फादर से कनेक्ट कर दिया। अच्छा, यहाँ तो वो फादर बुलके थे, आप लोगों ने पढ़ा होगा ये। हम्म, चलिए आगे बढ़ते हैं। छात्रों को प्रार्थना स्थल पर इकट्ठा किया गया, छात्रों को प्रार्थना स्थल पर इकट्ठा किया गया, छात्रों द्वारा होगा यहाँ पर, ठीक है, ये तो सेम वही सेंटेंस आ गया। छात्रों, हाँ, छात्रों द्वारा यहाँ पर प्रार्थना स्थल पर इकट्ठा किया गया, तो यहाँ छात्रों को प्रार्थना स्थल पर इकट्ठा किया गया। यहाँ पर किसको इकट्ठा किया गया? छात्रों को इकट्ठा किया गया, तो यहाँ पर द्वारा रहेगा। ये सेंटेंस हमारा अशुद्ध है। हम्म, चलिए यहाँ पर हमारा ये भी खत्म हो गया। अब हम आ जाते हैं नेक्स्ट परिवर्तन पे, जिसमें हम देखने वाले हैं लास्ट हमारा भाववाच्य। आप सभी को पता है भाववाच्य सिर्फ कर्तवाच्य में बदल सकता है, भाववाच्य कर्मवाच्य में नहीं बदल सकता, नहीं बदल सकता ना। तो अब हम भाववाच्य को कर्तवाच्य में बदलने वाले हैं। भाववाच्य में क्या होता था? भाववाच्य में जो क्रिया है, मेन जो क्रिया है वो अकर्मक रहेगी, एक वचन रहेगी, पुल्लिंग रहेगी, ठीक है। ये और जो है वो अपने आप में महत्व रखती है, वो कर्ता से कनेक्टेड नहीं होती है। अब जब हम तब्दीली करेंगे तो अब हमें करना क्या है, अब उसे करते समय जब हम, आप देखिए, जब हम कर्तवाच्य से भाववाच्य में बदल रहे थे तो हम द्वारा या से लगा रहे थे, लेकिन अब अगर भाववाच्य में द्वारा या से लगा होगा तो उसको हटा के फिर से हमें ने लगाना होगा। दूसरी चीज, क्रिया को हमें किससे कनेक्ट करना होगा? कर्ता से कनेक्ट करना होगा। हम्म, मुझसे इस पेड़ पर नहीं चढ़ा जाएगा। अब यहाँ पर आप देख रहे हो मुझसे इस पेड़ पर नहीं चढ़ा जाएगा, तो ये जाएगा जो है वो अपने आप में महत्वपूर्ण है। क्यों? क्योंकि ये फीलिंग है। अभी हम हमने कोशिश नहीं करी है, लेकिन पेड़ बहुत बड़ा है तो उसको देखकर ही मेरे मन में आ गया अरे बाप रे इतना बड़ा पेड़ है, मुझसे नहीं चढ़ा जाएगा। ठीक है, ये अभी मेरे मन में है। हम्म, तो वही चीज़ है, मैं इस पेड़ पर नहीं चढ़ सकता।
अब सबसे पहली चीज जो हमने कहा मुझसे, यहाँ पर से लगा हुआ था, आपको से, से या द्वारा जो लगा होगा उसे हटा देना है। तो यहाँ पर हमने वो हटाकर मैं ले आया। फिर उसके बाद इस पेड़ पर नहीं चढ़ हमने वही रखा। फिर सकता, सकता किससे समझ, समझ में आया, इससे। अब मैं की जगह अगर मैं यहाँ पर पुल्लिंग है तो सकता, अगर मान लो मैं स्त्रीलिंग, आप बोल रहे हो मैं नहीं चढ़ सकता, अगर मैं बोलूंगी तो मैं इस पेड़ पर नहीं चढ़ सकती, सिंपल। अगर स्त्रीलिंग होगा, अब कुछ नहीं है, यहाँ पे लिख दो रमा इस पेड़ पर नहीं चढ़ सकती, विशाल इस पेड़ पर नहीं चढ़ सकता। तो देख रहे हो ना, जो ये सकता किससे कनेक्टेड आ रहा है, ये मैं से कनेक्टेड आ रहा है। यानी कि अगर हम यहाँ पर किसी स्त्रीलिंग को लगा दें तो क्रिया तुरंत वहां बदल जा रही है। तो इसलिए ये क्रिया किससे संबंधित आई, मैं से संबंधित आई। तुमसे बर्फ में शीतल पानी में नहीं नहाया जाएगा। तुमसे बर्फ से शीतल पानी में, यानी कि एकदम आइस वाटर जो होता है उसमें नहीं नहाया जाएगा। तो तुमसे है, सबसे पहले तो यहाँ से लगा है तो मुझे हटाना है तो मैंने तुम लगा दिया। बर्फ से शीतल पानी में नहीं, नहीं यहाँ तक लिख दिया मैंने। जो मेन हमारी क्रिया का जो धातु है नहा, वो हमने नहा यहाँ ले लिया। अब यहाँ जाएगा की जगह हम क्या है, सकोगे लगा देंगे। तो क्या हो जाएगा, तुम बर्फ से शीतल पानी में नहीं नहा सकोगे। ठीक है, क्योंकि ये आपका भविष्य काल में दे रहा है, तो यहाँ क्रिया भी भविष्य काल में ही आएगी। नहीं सकोगे, कौन नहीं सकेगा, तुम नहीं सकोगे। तो ये सकोगे किसके साथ संबंधित हो गया, तुम के साथ। ऐसी सर्दी में रात भर कैसे बैठा जाएगा। अब भाई बहुत ठंडा पड़ रहा है, बोलो कि भाई चलो रात में बैठो चल के, तो भाई अलाव भी नहीं जल रहा है, हम कैसे बैठे, हम तो नहीं बैठेंगे। तो क्या हुआ, ऐसी सर्दी में रात भर कैसे बैठा जाएगा। तो यहाँ पर ऐसी सर्दी में रात भर कैसे बैठेंगे, सिंपल है ना, क्योंकि ये भविष्य की बात हो रही है, अभी रात हुई नहीं है। हम रात बोला गया कि चलो आज हम लोग जो है बाहर रात गुजारेंगे, तो इतनी ठंड में कैसे गुजारेंगे, तो अभी हुई नहीं है, भविष्य में हमें रात में गुजारना है। यानी कि अभी मान लो शाम को छः बजे और अभी हमने सिर्फ प्लानिंग करी है, तो आने वाले यानी कि नौ बजे से जो रात शुरू हो गया आठ बजे से, वो हमें सारी रात गुजारनी है। तो अभी ये क्यों ना फ्यूचर में है ना, तो इसीलिए हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, कैसे बैठेंगे। कुत्तों द्वारा जोर से भौंका जा रहा है, कुत्तों द्वारा जोर से भौंका जा रहा है। अब यहाँ पर भाववाच्य जा रहा है, ठीक है, ये आ रहा है। हम अगर बोलते इसे तो कर्तवाच्य होता तो हम क्या बोलते, कुत्ते जोर से भौंक रहे हैं, वही हुआ, कुत्ते जोर से भौंक रहे हैं। तो यहाँ रहे हैं, भौंक रहे हैं, किससे कनेक्टेड है, कुत्ते से कनेक्टेड है, ठीक है।
कुत्ते के द्वारा बिल्ली के पीछे भागा जा रहा है। अब क्या कुत्ते के द्वारा, तो यहाँ पर आएगा कुत्ते बिल्ली के पीछे भाग रहे हैं, आ रहा है ना, कुत्ते बिल्ली के पीछे भाग रहे हैं। अब फिर देखिए यहाँ पर एक मिस्टेक है, यहाँ पर है कुत्ते के द्वारा बिल्ली के पीछे भागा जा रहा है, ये एक वचन में है, ठीक है। यहाँ पर होता कुत्तों के द्वारा बिल्ली के पीछे भागा जा रहा है, तब ये बहुवचन होता, लेकिन यहाँ एक वचन है और यहाँ पर इसे कर दिया गया है बहुवचन, जो गलत है। तो यहाँ पर क्या होगा, कुत्ते बिल्ली के पीछे या कुत्ता होगा। यहाँ पे अगर एक वचन का एक वचन करना है तो कुत्ता बिल्ली के पीछे भाग रहा है होगा, ये ध्यान रखना है। जब भी आप बदलोगे किसी भी तरीके में आपको लिंग और वचन में कोई बदलाव नहीं करना है, जो लिंग और वचन है वो उसी में रहेगा। हम्म, क्योंकि जब हम भाव से बताते हैं तो कई चीज़ें जो हैं वो बहुवचन में इस्तेमाल होती हैं, कई चीज़ें बहुवचन में इस्तेमाल होती हैं, लेकिन जब उसे मैं एक्चुअल क्रिया में लेकर आएंगे तब वो आपकी एक वचन में हो जाती है। वही चीज़ें आपको देनी, कुत्ते के द्वारा बिल्ली के पीछे भागा जाता है, या कुत्ता तो हम नहीं लिखेंगे ना, कुत्ता के द्वारा कितना अटपटा लगता है, तो क्या सही होगा, कुत्ते के द्वारा बिल्ली के पीछे भागा जाता है। तो यहाँ पर हमने लिया कुत्ता बिल्ली के पीछे भाग रहा है, यहाँ पर हमने वचन सही कर दिया। नंबर सिक्स है हमारे पास में, घायल सैनिक से बोला नहीं जा रहा है। ठीक है, घायल सैनिक से बोला नहीं जा रहा है, ये भाववाच्य है। जब इसे हम कर्तवाच्य में क्या होगा, घायल सैनिक बोल नहीं रहा है या बोल नहीं पा रहा है, कुछ भी कर सकते हैं। तो घायल सैनिक बोल नहीं रहा है। सिंपल हमें करना क्या है, जो क्रिया है उसे हमने घायल सैनिक पर डिपेंड कर दिया। हम्म, उसके द्वारा पार्क में प्रतिदिन दौड़ा जाता है, उसके द्वारा पार्क में प्रतिदिन दौड़ा जाता है। अब क्या होगा, वह पार्क में प्रतिदिन दौड़ता है। सिंपल, कर्तवाच्य में करेंगे तो भाई दौड़ा जाता है, हम करेंगे उसके द्वारा यार डेली वो पार्क में इतना दौड़ता है तो दौड़ा जाता है तो दौड़ लेता है वो, है ना कि भाई तो हमारी फीलिंग की बात है। फिर उसके बाद अगर हम उसे कर्तवाच्य में करेंगे तो क्या वो डे रोज जो है पार्क में दौड़ता है, तो वही चीज हुआ, वो पार्क में प्रतिदिन दौड़ता है। दौड़ता है जो वो हमने क्या कर दिया, हमने उससे वह पे कनेक्ट कर दिया, वो जो कोई भी है। हम्म, अब इसी जगह अगर हम बोल दें कि रानी प्रतिदिन पार्क में दौड़ती है, हो जाएगा, ठीक है ना। तो सिंपल है, आपको ऐसे करना है कि जब लिंग बदले तो इधर लिंग बदल जाए, या लड़के पार्क में प्रतिदिन दौड़ते हैं, अगर वचन बदल आपका वचन बदल रहा है तो इधर क्रिया में भी वचन बदलना चाहिए।
इस घने जंगल में सारा दिन कैसे बिताया जाएगा? हम्म इस घने जंगल में कैसे पूरा दिन कैसे बिताया जाएगा? तो हम तो अभी ये सोच ही रहे हैं, हमने तो अभी ये बात नहीं करी, हमने इम्प्लीमेंट करने की बात नहीं करी, ये हमारे दिल में है अभी बात। तो क्या है, इस घने जंगल में सारा दिन कैसे बिताएंगे, तो इसको भी हमने भविष्य में ही रखा है, लेकिन बिताएंगे जो शब्द है हमने क्या किया, बिताएंगे ये किससे हमने कर दिया, इससे जो कनेक्टेड था। कैसे, यहाँ पर भी कर्ता मिसिंग है, तो यहाँ पर जब हमने इसको किया तो हमने अपने आप पर डिपेंड किया, क्योंकि ये सेंटेंस हम बोल रहे हैं। इस घने जंगल में सारा दिन कैसे बिताया जाएगा, ये चीज़ तो अभी हम सोच रहे थे हैं, और फिर उसके बाद अगर हम बोले कि नहीं हम नहीं बिता सकते हैं, तो हम कैसे बोलेंगे इस पूरे घने जंगल में हम कैसे पूरा दिन बिताएंगे। अब आते हैं दूसरे सेंटेंस पर, घायल हंस से उड़ा ना गया, घायल हंस से उड़ा ना गया, तो घायल हंस उड़ ना पाया या घायल हंस उड़ता नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर ना पाया जो हमारा जो शब्द था ये किससे हो गया, हंस से कनेक्टेड हो गया। किससे कनेक्टेड हो गया, हंस से कनेक्टेड हो गया। विधवा से रोया भी ना जा सका, तो विधवा रो ना सकी, सिंपल है। हमने इतना क्या, विधवा से रोया भी ना जा सका, इतना लंबा हमने सहायक क्रियाएं लगाई थी, तो यहाँ क्या हो गया, विधवा रो ना सकी, सिंपल हमने इसको इस पे कनेक्टेड कर दिया, ठीक है। तो अब आपको यहाँ पर समझ में आ रही है चीजें कि जब हम कर जो भाववाच्य है उससे कर्तवाच्य में बदलेंगे तो जो सबसे पहला हमें ध्यान देना है वो चीज़ ये है कि जहाँ पर भी द्वारा या से लगा है उसको हटाकर अगर हमें कर्तवाच्य में ने की रिक्वायरमेंट है तो हम ले ने लगाएंगे, नहीं रिक्वायरमेंट है तो हम सिंपल ऐसे सेंटेंस बनाएंगे, मगर से और द्वारा ये दोनों हमको हटा देने हैं, ठीक है। अब ये हटाने के बाद हमारा दूसरा स्टेप हमारी क्रिया की तरफ आती है। भाववाच्य में क्रिया अपने आप में प्रधान होती है, लेकिन जब हम कर्तवाच्य में करते हैं तो कर्तवाच्य में क्रिया किस के संबंधित हो जाती है, वो संबंधित हो जाती है कर्ता के साथ में, तो उसमें हमें क्रिया को हमेशा कर्ता के साथ संबंध करना है। ये अब आपको कैसे देखो, इसमें मैंने आपको बता तो बहुत कुछ दिया, तब पूरा आपको vachya परिवर्तन क्लियर कर दिया, वो तो मैं बोल रही हूँ, लेकिन जो सबसे पहली जो आपको ध्यान रखना है वो है प्रैक्टिस। vachya में प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी। इससे संबंधित आपके लिए मैं एमसीक्यूज भी लेकर आऊँगी जिसमें हम आपको हर तरीके के प्रश्न देंगे, लेकिन जो सबसे पहला ज़रूरी काम ये है कि आपको पहले ऐसे ही vachya परिवर्तन सीखने पड़ेंगे। डायरेक्ट आप ये सोचो कि हम एमसीक्यू पे कूद जाएं और काम कर लें तो वो नहीं हो पाएगा। उसके लिए आपको सबसे पहले करना क्या है, जो आपका vachya परिवर्तन का जो प्रॉपर वे है उसी वे से पहले काम शुरू करना है, उसके बाद आप कहीं जाकर एमसीक्यू हल, हल कर पाएंगे। तो यहाँ पर आज के वीडियो में जो हमने vachya परिवर्तन देखा वो कर्तवाच्य से कर्मवाच्य में तब्दीली, फिर कर्तवाच्य से आपका भाववाच्य में तब्दीली, फिर उसके बाद दूसरा हमने देखा कर्मवाच्य से कर्तवाच्य में, फिर चौथा जो हमने देखा वो भाववाच्य से कर्तवाच्य में, क्योंकि कर्मवाच्य भाववाच्य में नहीं बदलता और भाववाच्य कर्मवाच्य में नहीं बदलता, ठीक है। कर्मवाच्य भाव में नहीं बदलता और भाववाच्य कर्म में नहीं बदलता, सिर्फ कर्तवाच्य जो है वो सभी में इंटरचेंज हो सकता है आसानी से। तो ये तो vachya परिवर्तन करा दिए, लेकिन अभी इसके एमसीक्यू आपके लिए मैं लेकर आऊँगी, तो उसमें हमें बहुत ध्यान से सारी चीज़ें देखनी है। तो मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें इसी चैप्टर के हम लेकर आने वाले हैं MCQ. Thank you for watching, bye bye.